अब हम बात करेंगे वर्गो यानि कन्या राशी वालों के लिए कि कौन आपके प्यार को सीक्रेट रखेगा और कौन शोर मचाएगा कन्या राशी वालों की एक खासियत होती है कि वो जिससे भी प्यार करते हैं चाहे वो छोटा हो चाहे वो लंबा हो चाहे वो जो है थोड़ पब्लिक में आके रोते नहीं है तो ऐसे लोगों के लिए पेश है एरीज यानि के मेश राशी वालों के साथ में कैसा रहेगा मेश राशी वाले देखो भाईया शोर मचाने में पूरा विस्वास रखते हैं वो फ्लाउंट करेंगे वो ना केवल आपको टीज करेंगे अब उसको maintain रख सकते हैं या नी रख सकते हैं यह एक अलग की बात है टॉरस राशी वाले व्रशव राशी वाले बिलकुल अगर आप इनके साथ प्यार में हैं तो यह जो है आपको एक तो एक तरीके से एक तो आपको इनमें dignity महसूस होगी महसूस होगा कि हाँ यह एक deep thinker है या एक बहुत ही जो है serious type personality है यहना बहुत serious type personality है कई बार बहुत ज्यादा serious personality भी जो है थोड़ा सा negatively जाना शुरू कर देती है तो इसलिए इनके साथ में ऐसा रहेगा जैमनाय मिथुन राशी वाले एक बड़े परिवार में होते हैं और यही जो है एक बड़े ग्रुप को समालते हैं यही जो है चीज जो है उनको थोड़ा सा edge पर डालती है थोड़ा सा edge पर इसलिए डालते है क्यों क्यों प्रेशर बरदास्थ नहीं कर सकते हैं और कई बार out of pressure हो करके चीजों को बताना पड़ता है cancer करकराशी वालों को करकराशी वालों के साथ में problematic है problems हैं उनक साथ में अगर आप प्रेम में है करकर राशी वालों गे साथ में तो आप बिलकुल निम्रतम जो नीचे का जो इस्तार हो सकता है सबसे नीचे के इस्तार की जो लेंग्विज हो सकती है उसको भी आप जो है महसूस करेंगे लाइफ में और इनका behavior भी जो है आपको इस तरीक से तंग कर सकता है और यह जो है साथ पूरी संसार को बता देंगे पूरी दुनिया को पता होगा कि किसके साथ प्रेम में यह नॉन सीरियस टाइप सॉलिड बोलते हैं तो यह वाली कहानी है वर्गो कन्या कन्या और आशी वालों के साथ में अच्छा खासा एक relationship है जो की विलब सिक्योर है अपने relationship में और उस relationship से बाहर जाने का मतलब नहीं बनता और जो है जैसे सेम प्रोफेशन हो गए दो जो प्रोफेशर हो गए या दो जो है डॉक्टर्स हो गए यह इस तरह का हुए तो अपने अपने नहीं इस प्रोफेशन हो यहां पर कई मामब्लों में आप तुला के साथ में आप यानि लिब्रा वालों साथ में आप अगरी नहीं करते हो especially जो उनका financial जो एक दुमिया का जो world map है उसके वा उस तक्पर आप अगरी नहीं करते हो क्यूंकि आप बोलते हो नहीं यार यह अगर आप स्कॉर्प्यू यानि व्रष्चिक राशी वालों के साथ में अगर आप प्रेम में हैं तो यकीन मानिए वह एक फुल पॉब्लिक व्यू में आपको लिख करके जाएंगे नहीं दुनिया से आपको इंट्रेड्यूस करेंगे और उनको जरा भी भै नहीं होगा जरा दुनिया के सामने दुनिया के सामटें इंट्रेड्यूस कराएंगे कि हाँ वह आपके साथ प्रेम में हैं लेकिन जहां कहीं पर भी प्रेशार आएगा वह थोड़ा साया और कमजोर पड़ रहे हैं हालां कि रणनीती बना करके अगर वह अपनी वापस आते हैं तो चीजों को समाल लेंगे कैप्रिकॉन मकर राशी वाले जो की मलब एक तरीके से गॉसिप क्वीन्स हैं गॉसिप किंग्स हैं वो बता देंगे जनता को और वो परवा भी नहीं करते किया क्या सूचता है बस यह है कि बहुजा जन तक सीक्रेट दिल के अंदर नहीं रहना चीए बस उ और आपकी हर बात को बड़ा सीरेश भी लेते हैं और दुनिया को उनको किसी को नहीं बताना वो बहुत अच्छे सीक्रेट कीपर होते हैं जहां तक हो सकेगा आपको दुनिया से छुपा कर रखेंगे काफी हद तक और कोई रेलेशनशिप कब खतम हुआ कब शुरू हुआ वो जो है एक्वेरियस कुम राशी वालों की परसनल प्राबलम्स हैं वो मानते हैं कि यह मेरी परसनल प्राबलम है दुनिया को हमारे पेंसे कोई लेना देना नहीं है वो इस चीज़ को मानके चलते हैं और कन्या राशी वाले भी इस चीज़ को मानते हैं कि दुनिया साथ हस सकती है मगर हमारे साथ रो नहीं सकती है तो यहां पर यह वाली कहानी है अब जो यहां पर लास्ट जो राशी है पाइसस अलाकि एक अच्छा रिलेशन से प्रहेगा बड़ यह चैटर बॉक्स है यह जब बात करना शुरू करते हैं तो यह तो यह रुकते नहीं है इनकी कहानी है तो आपको कन्याराशी वालों को बिना फाल्टूगी पब्लिसिटी बिल्कुल नहीं चाहिए इस्पेशली रिलेशन्स के बारे में जो रिलेशन्सिप है वो एकदम बिल्कुल प्राइवेट है एकदम पर्सनल है तो अपना ख्याल रखें और हमारा चैनल और ब्लस्यू